नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका study for civil services में इस वीडियो में देखेंगे उत्तर प्रदेश sensors के related जो भी important facts है 2011 के जो भी important facts है उस अभी कुछ UP sensors से देखेंगे और पूरा detail में देखेंगे इसमें देखेंगे जितने भी अभी तक RO, ARO के जो प्लस जो upper PCS प्लस lower PCS जितने question इसमें आ चुके है सब कुछ मैंने इसमें include भी कर लिया और इसलिए detailed में बनाई पूरी काफी देर से इसलिए मैं बना रहा था और इसमें सब कुछ include है इसमें सबसे पहले कुछ एक normal fact आप जान लेजे कि जो जनगरना है यानि कि census सबसे पहला इंडिया में कब हुआ था वह था 1872 में लॉड मायो के टाइम पे लेकिन वो विदिवत शुरुआत नहीं थी और विदिवत शुरुआत जो ही वो 9 साल बात जब ये लॉड रिपन आया 1880 में तब से चालो हुआ तो अगर question आएगा कि सबसे पहला census इंडिया में कब हुआ 1872 मायो के टाइम पे लेकिन विदिवत यानि कि एकदम एकदम अरेंज तरीके से जो census चालो हुआ है वो अगर आप देखेंगे 1880 में लॉड रिपन के टाइम से स्टार्ट हुआ है 2011 में जो जन गड़ना हुई है वो यह पंदरवी जन गड़ना है यह स्टार्टिंग से लेके और अगर आप सतंतरता के बाद से लेके देखेंगे तो यह सात्वी जन गड़ना होगी यह दो चीज़ आप याद कर लिए और इसके अंतिम आकड़े आयते 31 मार्श 2011 को देखें उत्तर प्रदेश राज इस तर पर जो अंतिम आकड़े जारी किये गए हैं वो किये गए हैं 2013 में जारी किये गए हैं तो मतलब जो मैंने इसमें इसमें फैक्ट इंक्लूट किये हैं वो एकदम latest हैं और एकदम to the point है और जो भी इसमें लिखा हुआ हैं यह सब जिलो का उस टाइम पर मौयाना किया गया था क्योंकि अगर आप देखें तो यह 2013 में उत्तर प्रदेश का लेटिस्ट जो जिला एड़ हुआ है अमेठी तो वैसे तो उत्तर प्रदेश में 75 जिले ही हैं लेकिन उस टाइम जब सेंसर हो रहा था तो 71 जिलो का आपने यह समझ स अब देखें उत्तर प्रदेश के टोटल जनसंख्या कितनी है कुल जनसंख्या कितनी है 2011 के संसर के इसाप से यह है 19.98 करोड और इस समय जैसे आपने देखा होगा योगी जी और प्लस उत्तर प्रदेश के कुछ नेता जो बोलते हैं करीबन 22 करोड हो गई है लेकिन 2011 का फॉन पर्संत जो भागें उत्तर प्रफदेश में उत्तर प्रफदेशlook है इंडिया की कि उत्त्र प्रफदेश में تब्सकर्पर्फे ज darauf करोड उन्स टांट की उत्तर प्रफिर्पर्फदेश में और अगर आप इसमें तो यह देखे 2017 ग्यारा में 2001 में थी उत्तरफदेश की जन्सक्या 16.62 करोड और उस टाइम थी उत्तरफदेश इंडिया की 16.16 परसंट थी इंडिया की पूरे आप देखें 19.98 करोड टोटल पॉपलेशन है उसमें से पूरुष कितने उत्तरफदेश में 52.29 परसंट यानि की 10.44 करोड है महिला है कितनी 47.71 परसंट यानि की 9.52 करोड हैं टोटल महिला है विस सुभर में अगर आप देखें अगर आप उत्तरफदेश को एक कंट्री माने तो विस सुभर में अगर जन्शंक्या का पूरा यह किया जाए इसमें की टॉप 10 में कौन है तो उसमें उत्तरफदेश मतलब की जो 2011 में जो भी अडिशन हुआ है पॉपलेशन का उसने ब्राजील को और टॉपल कर दिया है तो इस समय अगर आप देखें उत्तरफदेश को ऐसे कंट्री माने तो पूरी दुनिया में पॉपलेशन वाइज उत्तरफदेश पांच वे नंबर पर आता है अब यह है इसमें साड़े एट पॉइंट सेवन फाइफ लाग लोग रहते हैं मतलब आट लाग पचहत्तर अजार लोग रहते हैं महुबा में तो यह देखें दो चीज़ इसमें याद कर लिए सबसे जादा आबादी उत्तरफदेश के किस जिले में रहती है यह रहती है लास्ट में चित्रकूट थाड लास्ट है यह हमीर पूर तो यह आप याद रख सकते हैं यह देखें उत्तरफदेश की आबादी का पूरा यह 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 वाइस जो डिकेडल मतलब यह पूरा ग्रोथ दिया हुआ है कि उन्निस सो क्यावन में साड़े छे करोड थी करीबन सिक 21 करोड हो गई और अभी हो गई 19.98 करोड 2011 के संसस के साब से और उसमें से मेल कितने हो गए 10.44 करोड और फीमेल हो गए है इसमें 9.53 करोड तो यह आप याद रख सकते हैं कि मतलब लगातार जो आबादी उत्तरफदेश की वो बढ़ती ही जा रही है देखें कुछ ना कितना अडिशन हुआ था वह था 25 परसंट करीवन लेकिन इस बार जो डिकेडल अडिशन है वो कितना हुआ है वो यानि कि 2001 से लेके 2011 तक में जो डिकेडल एडिशन हुआ है लेकिन फिर भी 20 परसंट हुआ है तो मतलब ओर आबादी तो बढ़ती जा रही है देखें ब्रध इंडिया की पॉपलेशन कितनी बढ़ रही है डिकेडल ग्रोथ में तो 17.7% है यह मतलब इंडिया की पॉपलेशन से कहीं जादा तेजी से उत्तर प्रदेश की पॉपलेशन बढ़ रही है इसमें से अगर आप देखें तो यह मेल की पॉपलेशन उत्तर प्रदेश में जो जो भारत का डिकेडल क्रोथ है ये भी जैसे आप देखेंगे तो लगातार ये बढ़ता गया बढ़ता गया कहा तक 1961 से लेके 1971 तक और फिर ये धीरी धीरी घटना चलूगा है और लेटेस जो डिकेडल क्रोथ इंडिया की है 17.7% है उत्तर प्रदेस का अगर आप देखेंगे 1901 से लेके या फिर आप आजादी के बाद से लेजिए तो ये हमेशा बढ़ता रहा है और फिर ये बीच में तीन सालों के लिए तीन दसक के लिए 1971 से लेके पूरा 2001 तक इस्तिर हो गया था 25 परसंट पर और इस बार ये गिर गया है 25.85 परसंट से लेके 20.22 परसंट रहा है इस बार का उत्तर प्रदेश का डिकेडल ग्रोथ कि इसाब से नंबर वन पर कौन सा जिला है वह गौतम बुद्धनगर मतलब कि यहां पर जितनी पॉपलेशन थी उसमें 49 परसंट और एड हो गई 49.1 परसंट इसमें लास्ट है कानपूर नगर मतलब सब से कम जो डिकेडल ग्रोथ हुआ है वह कानपूर नगर का हुआ 9.9 नंबर वन सरवाधिक दशकी वरद्धिदर की जिले में हुआ है गौतम बुद्धनगर में 49.1 परसंट और सबसे कम वरद्धिदर हुआ है कानपूर नगर में 9.9 परसंट तो यह आप दोनों चीज़े याद रुकिए बीच का भी आप देख सकते हैं सेकंड नंबर पर गा वाले मतलब की जो चाइल होते हैं चाइल को माना था है जिरू से 600 तक उनकी आवादी उत्तर पर देख से 3.07 करोड यानि कि उत्तर प्रदेख की 20 करोड की आपादी में 3 कρोड बच्चे हैं 0-6 साल के और ये उत्तर व देश के अबादी का कितना परसंट है? 15.41 परसंट है 2001 में ये कितना था? 19 परसंट था मतलब की 3.59% गिरा है तो मतलब पहले जितने परसंट मतलब पहले 2001 में 19% बच्चे थे पूरे उत्तरवदेश के अबादी में इस समय 15.41% बच्चे हैं पूरे उत्तरवदेश के अबादी में और देखें इसमें सबसे ज़्यादा अगर आप देखें तो 0-6 साल तक के जो लोग बच्चे होते हैं सबसे अदा अबादी इनकी कहां पर हो सबसे अद अबाधि वाला है। वाले बच्चे हैं उनकी अबादी में भी सरवाधिक इलाहाबाद है और सबसे कम है महोबा दोनों में आंसर सेम रहेगा 2011 की जनगरना के हिसाब से प्रदेश में 0 से लेके 6 साल तक के बच्चों की जो जनसंक्या का अनुपात है वो राष्ट्री इस तर से ज़्यादा है percentage wise अगर आप देखेंगे 0 से 6 साल तक के बच्चे तो इनका हाईयस्ट परसेंट का अपे बैराइच में हाईयस्च संख्या का यह लाहबा आद नहीं है लेकिन परसेंट कहां पर बैराइच में और लोवेस्ट परसेंट कहां पर वह कानपुर नगर में लोग वर वर्लोव ने देखा था महबा में जन संक्या घनत को कहते हैं पॉपलेशन देंसिटी मतलब की 1 km2 के एरिया में कितने लोग रहते हैं वह उत्तर प्रदेश का है 829 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमेटर यानि की 829 पीपल पर स्कॉयर किलोमेटर ऑफ एरिया और इंडिया का है 382 तो काफी ज़ादा है मतलब उत्तर प्रदेश की पॉपलेश प्रती वर्ग किलोमेटर एरिया में तो पॉपलेशन डेस्टी के साब से आईएस्ट है गाजियाबाद लोवेश्ट है ललितपुरी दोलों याद रखिएगा आप सेकंड नमबर प्याजर नाषी फिर लखना ओ या फिर बदोई या फिर कानपुना गर है और फिर सेकंड लास्ट में यह सोन बद्र PAUL चरता जो यानि की जो आप देखें इसमें लट्रेसी रेट आ इसमें यानि के जुर अपनी इंडिया की टिफिनेशन है कि साथ साथ सी उप पड़ ले लिख ले वो उसको जो बोलते है तुसके हिसाब से 2011 के साब से योP की ूसके रिटार प्रेशी रट कितना है 67.7% कि इंडिया की रिटार कितना है 73% है जो फाइनल डेटा कि हिसाब से कई जो 74% रिखा हुआ है वो गल्थ है 73% है यह उत्तर प्रदेश की कितनी 67.7% है पुरुष का जो साक्षरता रेट है वो है 77.3% इस तरी का है 57.2% उत्तर प्रदेश का अगर आप प्लेश देखें इंडिया में मेल और एवरेज लिटरेशी मतलब की जो आउसत आयू और जो पुरुष की आयू के इसाब से आप पुरुष। स्री उसत साक्षरता और प्लस पूरुस साक्षरता के हिसाब से उत्तर प्रदेश की जो रैंक है वो 29 काफी पीछे है और फीमेल यानिकी जो अग महिला का सक्षरता के था रे थीज recoll이고 दोजार ग्यारा के राज में मैला वा पूरुष साक्षरता के बीच का अंतर कितना है 20.1% है देखे आप देख लिए इसमें पूरुष कितने प्रसितर साक्षर है 77.3% और मैला है 57.2% तो मतलब 20.1% का लिटरेसी रेट का डिफरेंस है और इस तरह का सरवाधिक अंतर पाया गया है महराज गंज में सबसे कंपाया गया है कानपूर नगर जिले में मतलब कानपूर नगर की जो महिला हैं हो काफी ज़्यादा साक्षर है 80.12% के साथ हाईस्ट पे है वो और स्रावस्ति है लोविस्ट पे अगर आप मेल सक्षर्टा की बात करेंगे तो इसमें देगे ये पूरा मैंने इसलिए लिख दिया है ये तीनों चीज़े आपको याद रिक्दम रटी होनी चाहिए अगर आप उत्तरप्रदेश में ये बोल सबसे कम साक्षर है टॉटल में भी और मेल में था और मशानर में भी और उत्तरपोरला नगर कितना है 65.46% और नगरी साग्चरता दर है ये 75.14% मतलब अर्बान एरिया वाले लोग ज्यादा लिटरेट है सेक्स रेसियो उत्तर प्रदेश का कितना है 2011 के हिसाब से ओवराल इंडिया का 943 पहले 940 आ रहा था फिगर लेकिन फाइनल फैक्ट के हिसाब से इंडिया का 943 चायड्स सेक्स रेसियो कितना इंडिया का 919 है यह आप याद रखेंगा फाइनल फैक्ट उत्तर प्रदेश का कि नहीं कि 14 यह बढ़ा है सेक्स रेसियो ओवर ओल लेकिन चाइड सेक्स रेसियो 14 घटा है पहले 916 अब 902 हो गया है तो यह अब चाइड सेक्स रेसियो का मतलब वही है कि अगर 0 से 6 साल तक के बच्चों का आप लेंगे ओवर ओल तो उसमें से कितनी कितने बच्चे हैं बच्चिया हैं 0 से 6 साल तक वाली पर 1000 कितने बच्चे हैं उस हिसाब से है जैसे आप नॉर्मल सेक्स रेसियो निकालते हैं वैसे इसमें 0 से 6 साल तक के में सेक्स रेसियो निकाल लिए तो सेक्स रेसियो में अगर आप देखें हाइस्ट कौन सा जिला है से कम है बागपत ने 840 तो वयास्क और सिसू लिंग गानुपात दोनों की द्रस्टी से यह उत्तर प्रदेश देश के राज्यों और प्लस केंद्र सासित प्रदेशों में 26 सिस्तान पे मतलब सेक्स देश्यों में बहुत पीछे हैं उत्तर प्रदेश यह जितने भी डेमोग् मतलब 20 करोड लोग हैं उत्तर प्रदेश के करीबं 11 के हिसाब से उसमें से 77.73 परसेंट लोग ग्रामीड एरियास के वाले पॉपलेशन है और प्लस 22.27 परसेंट है यह अर्बन पॉपलेशन है तो उत्तर प्रदेश के अर्बन पॉपलेशन या फिर शाहरी जन संग्या कित और इनका जो ग्रोथ रेट था यह कितना था यह अर्बन पॉपलेशन वो थी 20.78 परसेंट और आप कितनी होगे 22.28 परसेंट 27 मतलब कि अगर अर्बन पॉपलेशन उत्तर प्रदेश के कितनी 22.27 परसेंट है 2011 के अनुसारगर आप देखें तो प्रदेश में 915 नगरों में से जो एक से दस लाग आबादी वाले नगर है वह चौशट गाजियाबाद फिर पोर पर आगर फिर वारणरसी मेरट इलाबाद केवल अगर नगरनिगम की बात करेंगे जो तस लाग से उपर है जहां जहां नगरनिगम उसमें नमब वन पर लखनाव पॉप्लेशन Partners Um Wiki तो नगर निगम के साब से लिखनाव मुए और नगर नगरी संखुलन आबादी के साब से कांपूर और नगर निगम के साब से लखनो का नंबर नंपर 67 पर कांपूर atau अगरा मेरडवारणसी फिर इसे लाबाद दस लाग से जाधा जहां नगरी जनसंग्या के इसाबसे मतलब अर्बन पॉपीलेशन अगर आप absolute population की बात करेंगे total population की बात करेंगे तो उसमें 2011 के census के साफसे सबसे जदा अर्बन population absolute number में थी महराष्ट में करीबन 5 करोड और up में थी number second पे करेबन 4.44 करोड तो up का जो place second है परसंटेज को कि अर्बन पॉपलेशन अर्यूपिक इतनी त्व ूम्हें यह उप सकते हैं इसमें फिर अर्बन देखेंस तो अर्बन पॉपलेशन में सबसे जहादा कि नियुक्त Kworking Garden की सख़ावस्ति मतलब सबसे ज़यादा नगरी जन संक्या कहां पे गाजियाबाद में सबसे काम है स्रावस्तिente घया देखें अनुसूची जन्जातियूं का तेकि उत्तर प्रदेश की टोटल जनसंख्या में से आप ये समझे कि टोटल अगर 100 लोग है तो उसमें से 20.69 SC है मतलब हर 100 लोगों में से करीबन 21 लोग SC है शेडिूल कास्ट है उत्तर प्रदेश के और उत्तर प्रदेश का देखिए जो SC का सेक्स रेशियो है वो हलाकि एवरेज जो सेक्स रेशियो है हमारा उत्तर प्रदेश का 912 उससे कम है ये 907 है लेकिन ST का सेक्स रेशियो काफी जादा है उत्तर प्रदेश का वो है 950 दोनों को एक साथ तीनों को एक साथ डेटा देख इंडिया का अगर आप टोटल पॉपलेशन देखें तो इंडिया की पॉपलेशन में से स्टी का परसंट है एट पॉइंट सिक्स परसंट परसंट जितना इनका परसंट होता है उनीस आप से इनको रिजर्वेशन जनरली दिया जाता है जो भी जैसे पालिया मेंट और लोग सबा की सीड्स होंगी उसमें तो देखिए उत्तर पॉपलेशन का पहला नंबर है से लेकिन पंजाब का आप देखें तो पंजाब में रिश्य करीबन 31 परसंट मतलब पंजाब की 31 परसंट अबादी सी है फिर देखिए सी की हाईएस्ट पॉपलेशन कहां पे है एसी देखिए अब यह पूचा सकता है कि शेड्यूल कास्ट की हाईएस्ट यारी सरवाधिक की पॉपलेशन रखिए सीटापूर सबसे कम काहां पे भागपत में सबसे ज्यादा है पर्सेंटेज और पर्सेंटेज वाइस बागपत में सबसे कम है घर सुटन करोण चार पॉइंट गente 0.57 परसेंट और सबसे ज़्यादा आब से ज़्यादा आबादी वाला जिला भी सौनबद्र है और सबसे कम परसेंटेज वाला भी बागपत है तो बागपत सबसे कम यहां पर से रहते हैं बागपत में SC, ST percentage wise और absolutely सबसे कम रहते हैं यह आप याद कर लिए यह common point है इसमें बाकी सीतापुर में सबसे आदा SC रहते हैं और और यह सोन बद्र में सबसे आदा SC रहते हैं धर्मादादी आधारी तगर आप जन करना देखें इसमें तो total उत्तरफदेश में जितने 79.73% यह पहले करीबन 80% थे अभी यह जो लेटेस जिटा है उसके साब से थोड़ा सा कम हुआ है तो नंबर वन पे हैं हिंदू 79.73% नंबर टू पे हैं मुसलिम 19.26% मतलब कि उत्तरफदेश के आबादी का 19.26% मुसलमान है यह करीबन हर 100 में से 19 या 20 लोग करीबन प्रफदेश की है यह सिक है मतलब 0.32% है यह उत्तरफदेश की अबादी का 4 नंबर पे है इसाई 0.18% यह भी आप याद रखेगा यह भी पूछ सकते है कि उत्तरफदेश में धरमाधारित जंगरणा के साब से चौथे नंबर पे कौन सी है वो है इसाई और फिर यह जैनि और फिर पुद्धिज़ा में ठीक है उसके बाद देखे कारस बागिता रइसियो के साबसे अगर आप देखे 2011 के साबसे उत्तरफदेश की कारस बागिता रिश्यों कितना है 32.9% ग्रामीरिया में 33.4% सैरी अरिया में 31.2% मतलब इसका यह होता है कि उत्तरफदेश में सिर 33 लोग कमा रहे हैं बाकी सब उन पर आश्रीत हैं तो उत्तरफदेश का देखे 32.9% लोग कामगार हैं उनमें से मेल कितने हैं मेल हैं उनका 75.7% और फीमेल हैं ज्यादा तर मतलब मेल ही कमा रहे हैं उत्तरफदेश में कुल कार रशीलाबादी में से ये ग्रामीर्ड एरिया में कितने 78.9% चहरी सिर्फ डूटी 1.1% है उत्तरप्रदेश में चितने कार रशीलाबादी है हुँज ग्रेशी सिय में बाग मВी सीमाद काम घा रहे हैं और क्रशक इस impactful 29% है स्रमिक भी हैं क्रशी स्रमिक है 30.3% मतलब टोटल अगर आप कुल कामगारों की संख्या देखेंगा उत्तरदेश में सबसे आदा क्रशी में लगे हुए है 59.3% उसके बाद आमने छेत्रों में फिर गरेलू में 5.9% फिर देखें स्रम पॉपॉलेशन के हिसाब से अगर आप देखें स्रम पॉपॉलेशन के हिसाब से इंडिया में नंबर वन पे कौन सा इस्टेट है वो है महराष्ट अब सबसे ज़्यादा जो स्रम वाले लोग रहते हैं स्रम एरियाज में जो लोग रहते हैं वो उनकी अबा के लिए प्लस और बहुत सारी opportunities के लिए जो जाते हैं इसलिए भी काफी जादा है और सेकेंड नमबर पे हैं आंद्रप्रदेश ऐसार इस्टेट इसमें करीबं दस मिलियन लोग रहते हैं स्लम एरियाज में मतलब कि एक करोड 15.6% है यह पूरे इंडिया के अबाती का इंडिया का 9.5% है राज्यों में अगर आप देखें तो सर्वाधिक स्लमाबादी वाले जिले कौन कौन से हैं उत्तरपदेश में सबसे आदर स्लम एरियाज में रहते हैं मेरट में आगरा में कानपुर नगर में लगनव में गाजियाबाद में देखें उत्तरपदेश र पूल ग्रामीड जन संक्या में उत्तरपदेश का कितना पाट है 18.63% है अगर आप देखें अगर यह पूछा जाएगा कभी कि टोटल जो ग्रामीड आबादी है वो सबसे आदा काणपे उत्तरपदेश में है लेकिन अगर टोटल अर्बन एरिया की आबादी पूछी 59% है एक दसक में कितनी जन संग्या पड़ी करीबन 3.36 करोड 2001 से लेके 11 के बीच में जो आउसत दसकी है व्रद्दिदर डिकेडल ग्रोफ रेटर 20.22% है फिर यह ग्रियावट कितनी हुए पहले 25.8% थी और 5.63% गिर गई है 2001 से 11 के दोरान अगर आप देखें पुर्षों वा मैलाओं में ब्रद्दिदर कितनी कितनी हुए 19.31% और यह हुए पुर्षों में और मैलाओं का कितना है 21.23% मतलब मैलाओं की आबादी जो है उत्तर पुर्देस में जादा तेजी से बढ़ रही है उसके बाद अगर आप कम ग्रोथ से बढ़ रहा है 17.96 है सिर्फ और जो यह शहरी एरिया का ग्रोथ है उत्तर पुर्देश का हुए 28.82 फिर यह दसकी व्रदिदर में सभी राज्यों में उत्तर पुर्देश का इससान कौन सा चौदवां आप देखें यह कुछ यह लास्ट में कुछ समराइस करक लिखा हुआ है कि यह UPA, Density कितनी है 829 है इसकी और 9th नंबर पे India में Density wise Sex Ratio कितना है 912, SC का Sex Ratio 900 साथ है, ST का का काफी जाद है 956, 26 नंबर पे India में Child Sex Ratio यानिकी 0 से 6 साल तक के बच्चे वो है उत्तर पर देश की नौसो दो है और Literacy उत्तर पुरे इंडिया में 29 नंथ है टू परसेंट और मेल लिटेशी 77.3% सरवादी को सबसे कम जिले सबसे कम वाले जिले अगर आप देख लिजे एक बार लास्ट में समराइस किया हुआ है देखे सबसे अलबाद में सबसे जण गनतु कहां पे गाजियाबाद में सबसे कम है ललिःपूर में सबसे ज्यादा सा सबसे कम बढ़ी कानपुर नगर में लिंगान उपात सेक्स रेशियो में सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो जॉनपुर में सबसे कम है गौतम बुद्र नगर में 851 और जॉनपुर में लिंगान उपात मतलब की जीरो से छे साल तक के जो बच्चे होते हैं उनका सेक्स रेशियो अगर आप देखें तो उसमें बल्रामपुर नंबर वन पे 950 बागपत 841 के साथ सबसे लास्ट में है एसी एस्टी डेटा कुछ और दिया हुआ है फाइनली एकदम क्रिस्प समरी दी हुए लास्ट में देश का जो सरवाधिक एसी अबादिवाला राज यह उत्तरपदेश है मतलब एसी की टोटल इंडिया में जितनी यह पॉप्लेशन है करीबन इंडिया में देखें 16.6 पर और यह भी हमने देखा था 20.69 परसंट उत्तरपदेश के जितने भी लोग है उनमें से 20.69 परसंट सी है अब देखें 16 की अबादी का लिखा हुआ है सबसे ज़्यादा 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 सबसे ज़्य हाला कि Muslim की जो population है 19.70 करोड़ भी हमने देखा था पूरा इग्राप उत्तर बदेश में देखे जितना population है टोटल उनमें से 19.26% Muslims रहते हैं और यह इनको बोला आता है उत्तर बदेश की सबसे बड़ी जो अगर यह अल्प संख्या अगर आप देखें मुस्लिम है सिख है क्रिश्चन है जैन और बुद्धिश्ट है अलाकि 19-20% में माइनॉर्टी वाला स्टेटस थोड़ा सा इसमें कई बर डिस्प्यूटेट जरूर रहता है 2011 के हिसाब से अगर आप देखें सरवाधिक मुस्लिम आबादी वाला राज्य कौन सा है वो उत्तरफदेश है यह बहुत इंपॉर्टन प्रेक्टर यह पूचा सकता है 2011 में अगर आप देखें 20% से अधिक मुस्लिम जनसंख्या वाले जिले कौन से 21 जिले हो गए है सबसे कम मुस्लिम आबादी वाला जिले कौन सा है वो है लटृपूर सबसे ज़्यादा मुस्लिम सबसे कम अगरादी-दर वाले धार्मिक समुदा है मतलаций की हुरह रही है या फिर किस धार्मिक समधा की हो रही है सबसे आदा हो रही है इसाई की 67.7% से यह लोग पॉपलेशन बढ़ा रहे हैं बहुत की सबसे निगेट्व ग्रोथ हो रहा है 31.7% मतलब यह लोग जितने हैं उसमें भी 31.7% से गट रही है इनकी पॉपलेशन ही गठा रहे हैं सबसे सबसे आदा लिंगा नुपात अगर आप देखें तो किस कम्यूनिटी का है सबसे आदा जो सेक्स रेस्यों है इसाई का 950 सबसे काम है सिक्क का 885 यह देखें लाइफ एक्सपेक्टेशन से उत्तर प्रदेश में 63.8% मेल की 62.5 है और फीमेल की 65.2 है मतलब महिला हैं इंडि सबसे कम है मांसिक 1.84% में जो मांसिक वाली कंडिशन वाले कम है सबसे भारत में कुल आबादी जितनी विए दिव्यां की उसमें से उत्तर प्रदेश में 15.5% रहती है तो यह हो गया पूरा उत्तर देश का सेंसस यानि कि उत्तर प्रदेश की जन गड़ना का पूरा फैक् आकड़े यह वाला भी जल्दी से आपको वीडियो मिल जाएगा देखे इसको आप यह हमारा टेलिग्राम ग्रूप जरूर जोन कर लिए जितने भी एक्जाम से जो कुछ फ्री वाली पीडियाप से हैं बहुत सारी वह हम उसको टेलिग्राम में अपलोड करते हैं और टेलि करना है लेकिन उससे पहले आपको टेलिग्राम अपने फोन में इंस्टॉल करना पड़ेगा और फिर उस लिंक पर जाके क्लिक करके आप उसको टेलिग्राम से ओपन करके आप उसको जोन कर सकते हैं डायर्क्ली थांक्यू फॉर लिस्तिंग प्लीज दू लाइक और शेयर उत्तर प्रदेश के एक्जाम जितने भी होते हैं यूपी पीसेज आरो ए आरो ए आरो एसाई सभी के लिए इंपॉर्टेंट है ये